नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल को हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, जो बिल्कुल मुफ्त है।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। आज हम बात करेंगे कन्या पूजन के बाद या कन्या के घर से जाने के बाद कुछ ऐसे काम हैं जो आपको भूल से भी नहीं करने चाहिए। ऐसा करने से धन का नाश होता है और घर में दरिद्रता आती है। इसलिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें और अपना प्यार व साथ देने के लिए हमारे चैनल world Best Magic को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नवरात्र के दौरान कुमारी पूजन या कंजक पूजन का विशेष महत्व है। कन्या पूजन से सभी प्रकार की सुख संपदा मिलती है और आपकी हर मनोकामना पूरी होती है। नवरात्र के व्रत के समापन पर कन्याओं को भोजन कराने का, उनकी पूजा अर्चना करने का विशेष महत्व है। कन्याओं को देवी का ही रूप मानकर पूजा अर्चना करनी चाहिए। इससे आदिशक्ति माँ दुर्गा बहुत ही प्रसन्न होती हैं। वैसे तो नवरात्र की सप्तमी से कन्या पूजन शुरू हो जाता है, लेकिन कुछ लोग अष्टमी या नवमी के दिन भी कन्या पूजन करते हैं। नौ कन्याओं को नौ देवियों के रूप में पूजन के बाद ही भक्त का व्रत पूरा होता है। दोस्तों, देवी पुराण के मुताबिक इंद्र ने जब भगवान ब्रह्मा जी से भगवती दुर्गा को प्रसन्न करने की विधि पूछी थी तो ब्रह्मा जी ने कन्या पूजन को ही सर्वोत्तम बताया था। लेकिन इस पूजन के बाद भी कुछ नियमों का पालन करना बहुत ज़रूरी है, वरना आपको पूजन का पूरा फल नहीं मिलेगा। दोस्तों, कन्याओं का पूजन करने के बाद अगर आप उन्हें अपने घर से विदा करते हैं तो उनके जाने के तुरंत बाद घर की साफ सफाई न करें। खास तौर पर घर पर झाड़ू पोछा बिल्कुल भी न करें। अगर जिस स्थान पर कन्याओं ने भोजन किया है वहां भोजन गिर गया है तो आप किसी सूखे कपड़े से पोंछ लें, लेकिन झाड़ू का इस्तेमाल कदापि न करें। इससे घर में दरिद्रता आती है। कन्या पूजन के बाद भूल से भी वस्त्र नहीं धोने चाहिए। यह काम आप एक दिन पहले ही निपटा लें। और सबसे ध्यान रखने योग्य बात यह है कि कन्या पूजन के बाद गलती से भी स्नान न करें, ना ही सिर धोएं, ना ही नाखून, बाल, दाढ़ी, मूछ आदि कटवाएं। कन्या पूजन के बाद ये सभी कार्य अशुभ माने जाते हैं। इससे धन का नाश होता है और घर में गरीबी का आगमन होता है। इसलिए कन्या पूजन के बाद इन सभी कार्यों को भूलवश भी ना करें।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।